इलेक्ट्रॉन जिस ऑर्बिट में है उसके लिए हमें रेडियस निकालना है। तो रेडियस निकालने के लिए हमने वही कॉन्सेप्ट को यूज करा कि इलेक्ट्रॉन पर यहाँ पर इसकी वजह से कुलम्बियन फोर्स लग रहा है और सेंट्रीपिटल फोर्स लग रहा है, यानी m v square by r is equal to k, k की जगह पर one upon four pi epsilon naught, यहाँ पर जेड है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन है तो जेड का square divided by r square. अब मैं बोहर मॉडल यूज करूंगा, एल बराबर में m v r is equal to n h upon two pi. देखिए दोनों तरफ जब आप स्क्वायर करेंगे तो यहाँ से आप we square को सब्जेक्ट बना लीजिए और इस we square की वैल्यू को आप इस इक्वेशन में प्लेस कर दीजिए। जैसे ही आप इस इक्वेशन के अंदर प्लेस करते हैं फ्रॉम इक्वेशन वन, तो आपको आर निकल करके आ जाएगा n square h square epsilon naught upon pi m z square, क्योंकि सारी वैल्यू कांस्टेंट है, सिर्फ एन चेंज हो रहा है। जेड अगर हाइड्रोजन की बात करेंगे तो एक हो जाएगा ना, तो फिर आर की जो पूरी वैल्यू आएगी सारे कांस्टेंट को रखने के बाद वो zero point five two nine angstrom यानी ten to minus ten and then n square divide by z होगा। अगर जेड बदल रहा है तो ठीक, नहीं तो हाइड्रोजन के लिए आप इसे एक कर देंगे। मजा आया है तो ऐसे ही physics के और भी रिवीजन के लिए, फास्ट रिवीजन के लिए हमारे इस playlist को जरूर चेकआउट कर लेना, जो कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया है। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।